Ayodhya में विराजे रामलला तो खुशी से झूमने लगी Kangana Ranaut. पुष्प वर्षा के बीच लगाए जय श्री राम के नारे। सफेद साड़ी और भगवा चोली में हुई राममय। पाँच सौ साल बाद श्री राम का वनवास खत्म हुआ और आज अयोध्या में श्री राम मंदिर में रामलला की हुई प्राण प्रतिष्ठा। प्रभु श्री राम जब अपने जन्मस्थली में लौटे तो पूरे भारत देश में छाया खुशियों का रंग। ना सिर्फ राम भक्त बल्कि हमारे Bollywood सेलिब्रिटीज रामलला की भक्ति में मगन दिखे। अमिताभ बच्चन, अभिषेक बच्चन, रणबीर कपूर, आलिया भट्ट, कटरीना कैफ, विकी कौशल, माधुरी दीक्षित और आयुष्मान खुराना समेत कई सेलेब्स राम मंदिर के आगे घंटों बैठे उनकी पूजा आराधना में लीन दिखे। धोती कुर्ता, पजामा कुर्ता और साड़ी पहन Bollywood के सितारों ने श्री राम मंदिर के उद्घाटन में हिस्सा लिया। वहीं राम मंदिर उद्घाटन पर पहुंची पंगा क्वीन Kangana Ranaut की खुशी तो सातवें आसमान पर दिखी। जैसे ही मंदिर में भगवान श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा हुई, Kangana Ranaut जोर जोर से जय श्री राम के जयकारे लगाने लगी। एक तरफ मंदिर पर हेलीकॉप्टर से फूल बरसाए जा रहे थे और कंगना राम की भक्ति में लीन होकर नाच रही थी। कंगना ने खुद ये वीडियो अपने Social Media प्लेटफॉर्म पर शेयर किया है। सफेद साड़ी के साथ भगवा चोली पहने और भारी गहनों से लदकर आज सुबह पहले कंगना ने राम मंदिर के बाहर से कई तस्वीरें शेयर की। राम मंदिर में तेजस एक्ट्रेस Kangana Ranaut ने एक खास आउटफिट पहना था जो कई मायनों में उनकी राम भक्ति को जाहिर कर रहा था। कंगना की साड़ी पर स्वास्तिक का डिजाइन था। सबसे खास उनका ब्लाउज था। कंगना के ब्लाउज के बाजू में गोटा पट्टी से मूर्ति का डिजाइन बनाया गया था, साथ ही किनारों पर स्वास्तिक बना था। साड़ी के साथ कंगना ने एक लाल रंग का शॉल भी कैरी किया था। वहीं उन्होंने भारी गहनों से अपना लुक पूरा किया। कंगना की वीडियो को देख Social Media पर लोगों ने उनकी जमकर तारीफ भी की। एक यूजर ने कमेंट किया, असली सनातनी, बस शो ऑफ के लिए नहीं। दूसरे यूजर ने कमेंट किया, ये भाव ये एनर्जी, हैशटैग जय श्री राम। एक और यूजर ने लिखा, दिल से रिस्पेक्ट। बाईस जनवरी दो हज़ार चौबीस को अयोध्या में आयोजित राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में जहां Bollywood के सितारे सुबह सुबह वहां पहुंचे, तो वहीं Kangana Ranaut दो दिन पहले ही राम की नगरी अयोध्या पहुंच गई थी। कंगना का Social Media भी इस वक्त अयोध्या के वीडियोस और तस्वीरों से भरा हुआ है। अयोध्या में एक दिन पहले ही पहुंची कंगना ने हनुमानगढ़ी मंदिर में सफाई की थी। मंदिर की सफाई के दौरान वो हैवी साड़ी और गहनों में दिखी थी। साथ ही उन्होंने सनग्लासेस भी लगा रखे थे। मंदिर की सफाई के बाद कंगना ने हनुमान मंदिर में हवन भी किया था। इसके बाद उन्होंने मीडिया से बात की और कहा वो और अच्छे से मंदिर की सफाई करना चाहती थी, लेकिन ज्यादा भीड़ के कारण वो नहीं कर पाई। बाईस जनवरी का दिन कंगना के लिए नहीं, पूरे देश के लिए बेहद खास है। ये पल हमेशा सुनहरे इतिहास में रहेगा। इस खास पल को देश भर के लोगों ने टीवी पर देखा और राम के आगमन का जश्न मनाया। Bureau report, E twenty four.